Hello and welcome to Civilsdaily Explainer. मेरा नाम है अंजुम शर्मा। सेकेंड दिसंबर 2021 का ये एक्सप्लेनर है और आज जिस टॉपिक पर हम लोग बात कर रहे हैं बेहद इंपॉर्टेंट है। लोकसभा ने इसे पास किया है, Assisted Reproductive Technology Regulation Bill. Hindi में बोलेंगे सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी विनियमन विधेयक 2020। अंग्रेजी ठीक है, ए आर टी ही रेगुलेशन बिल इसको अंग्रेजी में बोलते हैं। अगर आपको मेरे पीछे से थोड़ी बहुत आवाजें आ रही हूँ तो मेरे घर में दरअसल काम चल रहा है, इस वजह से हल्का फुल्का डिस्टर्बेंस हो सकता है, तो आज के लिए थोड़ा सा आप <clears throat> bear कीजिएगा, आ, साथ दीजिएगा। Prelims लेवल पे अगर देखेंगे तो ए आर टी बिल जो है की फीचर्स उसके इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। Prelims में पूछा जा सकता है कि कौन सा फीचर इसमें शामिल है, कौन सा नहीं है, तो थोड़ा ध्यान से आपको देखना होगा। और मेंस, मेंस लेवल पे ए आर टी रेगुलेशन भारत में आ, क्यों जरूरी है, क्या-क्या इसमें दिया गया है प्रावधान वगैरह, वो आपको देखने होंगे। तो CDyoutube rituals के बारे में आप जानते ही हैं, सुबह से स्टार्ट होता है ऑडियो विजुअल प्रोग्राम से और शाम तक आप यहाँ पर ओपेड्स, Current Affairs, एक्सप्लेनर और Daily MCQs देखते हैं। ए आर टी बिल पर आते हैं डायरेक्टली, बहुत जल्दी से कवर करेंगे, शायद 5 से 7 मिनट, मैक्सिमम 10 मिनट। ART bill 2020 context क्या है? लोकसभा ने पास किया है ए आर टी बिल को और प्रपोज किया है कि एक नेशनल रजिस्ट्री और रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी बनाया जाएगा सभी क्लिनिक्स के लिए, मेडिकल प्रोफेशनल्स के लिए जो इस फील्ड में सर्व कर रहे हैं। ART Assisted Reproductive Technology होती क्या है, इसको समझना पहले जरूरी है कि डेफिनेशन क्या कही गई है। डेफिनेशन में एआरटी को कहा गया है कि वो तमाम तकनीक जो प्रेगनेंसी में सहायक होती हैं बाय हैंडलिंग द स्पर्म और द ओसाइट, इमेच्योर्ड एग सेल जो फीमेल का होता है, outside the human body and transferring the gamete और the embryo into the reproductive system of a woman. एक मेल के आप, आप स्पर्म को और ओसाइट को, आप स्पर्म को और इमेच्योर एग को आप हैंडल कर रहे हैं आउटसाइड द ह्यूमन बॉडी, यानी आप एक स्पर्म लिया और एक फीमेल एग लिया, आप उसको outside the human body handle कर रहे हैं और उस एम्ब्रॉय को डेवलप करके वापस आप रिप्रोडक्टिव सिस्टम में विमेन के भेज रहे हैं आर्टिफिशियली। ये जो पूरा सिस्टम होगा जिसमें बेबी के बनने की प्रक्रिया होगी और वो किसी के शरीर से बाहर होगी और वापस उसे आप शरीर में डालेंगे, उसको बोलेंगे Assisted Reproductive Technology, यानी प्रजनन में सहायक तकनीक। मैं आपको एक दिखाता हूं, ये देखिए, <clears throat> ये यहां से एग पिकअप किया आपने और फिर इसको स्पर्म प्रिपरेशन किया आपने यहाँ पर, देन आपने एग फर्टिलाइज करना स्टार्ट किया, ये डेवलपमेंट हुआ एम्ब्रियो का, एम्ब्रियो का एम्ब्रियो का जब डेवलपमेंट होगा तो यहाँ से फिर आपने उसे वापस एम्ब्रियो को ट्रांसफर किया फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। तो ये जितनी प्रक्रिया हुई, ये सारी की सारी प्रक्रिया ये हुई फीमेल बॉडी से बाहर, मेल बॉडी से बाहर। तो जब बाहर की जो ये पूरी हैंडलिंग है स्पर्म से लेकर और एग फर्टिलाइजेशन तक की ये पूरी हैंडलिंग जो है, इसी को बोलते हैं कि आपने प्रजनन में, आपने रिप्रोडक्शन में असिस्ट किया, सहायता की है। तो ये पूरी सहायता और वापस आर्टिफिशियली अंदर भेजना, एम्ब्रियो को ट्रांसफर करना, ये कहलाती है Assisted Reproductive Technology. इसी को हम बोलते हैं आईवीएफ, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। तो who is it for? ART might be an option for women who cannot conceive naturally, cannot carry pregnancy to term, have genetic disorders, have partners with abnormal sperm, etc., etc. दो तरीके के होते हैं, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन होता है और इन विट्रो फर्टिलाइजेशन होता है। आपको याद बस इतना रखना है कि जैसे शब्द बोल रहा है कि Assisted Reproductive Technology की रिप्रोडक्शन में असिस्ट करना, उसको बोलते हैं। सक्सेस रेट और रिस्क, ये तमाम चीजें हम लोग बाद में देखेंगे, ये इस बिल में नहीं है, उसका हिस्सा नहीं है, तो ये <clears throat> इस पर बहुत ज्यादा हमें ध्यान देने की जरूरत है भी नहीं। लेकिन सक्सेस रेट उतना ज्यादा नहीं है जितना इसका होना चाहिए, लेकिन धीरे धीरे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है तो हो सकता है इसका सक्सेस रेट आगे जाके आपको और ज्यादा दिखाई दे। तो डेफिनेशन समझ में आ गई आउटसाइड द ह्यूमन बॉडी की। अब एग्जाम्पल एआरटी के मैंने आपको दे दिए कि services including gamete donation, in vitro fertilization और gestational surrogacy, the child is not biological related to a surrogate mother, है ना, जस्टेशनल आप सरोगेसी करवाते हैं। ये तमाम चीजें जो हैं असिस्ट करती हैं आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को, टेक्नोलॉजी द्वारा प्रोवाइड की जाती हैं। तो एआर अब ये प्रोवाइड कौन करेगा, किसके माध्यम से आप प्रोवाइड कर सकते हैं? क्या आप डायरेक्टली बोल सकते हैं कि मैं, हम आपकी हेल्प करेंगे? जैसे जब लीगलाइज, जहां जहां पर सरोगेसी लीगलाइज नहीं है वहां पर इजीली आप सरोगेट मदर या फिर चाइल्ड सरोगेसी को अडॉप्ट कर सकते हैं। लेकिन अब क्या है कि ART services will be provided through, directly नहीं कर सकते, एआरटी क्लिनिक से ही प्रोवाइड होगी, which offer the ART related treatments and procedures. ART banks होंगे जहां पर गैमेट्स और गमेट्स इनको स्टोर और सप्लाई किया जाएगा। इसके बाहर आप जाकर अगर करते हैं तो जुर्माने का प्रावधान है, आपको वहां पर पेनल्टी लगेगी, वहां पर आपको सजा हो सकती है। अब रेगुलेशन ऑफ एआरटी इनका बहुत जरूरी है, एआरटी क्लिनिक्स और बैंक्स का। खुल तो गए बैंक्स, आपने क्लिनिक्स खोल तो दिए, लेकिन क्या उनका रेगुलेशन करेंगे? तो yes, the bill provide that every ART clinic and bank must be registered under the National Registration of Banks and Clinics of India. एक नेशनल रजिस्ट्री बनेगी बैंक्स और क्लिनिक्स ऑफ इंडिया में आ, इस, इस नाम से, और उस रजिस्ट्री, नेशनल रजिस्ट्री के तहत कि तमाम एआरटी क्लिनिक्स और बैंक्स जो हैं वो खुद को रजिस्टर करेंगे, और ये रजिस्ट्रेशन जो है वैलिड होगा फाइव इयर्स के लिए, and it can be renewed for a further five years. तो पांच साल में आपकी रिपोर्ट देखी जाएगी और उसके आधार पर आपको अगले पांच साल और बढ़ाया जा सकता है। ये एक्ट करेगा, ये जो नेशनल रजिस्ट्री ऑफ बैंक और क्लिनिक्स ऑफ इंडिया होगा, ये सेंट्रल डेटाबेस होगा जहां पर देश भर के तमाम एआरटी क्लिनिक्स और बैंक्स जो होंगे उनका डेटा रखा जाएगा। स्टेट गवर्नमेंट एक रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी अपॉइंट करेगी जो पूरा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को फैसिलिटेट करेगा, देखेगा किस तरीके से आसानी से रजिस्ट्रेशन हो सकता है। और क्लिनिक्स और बैंक्स जो होंगे वो रजिस्टर रजिस्टर होंगे, एक सर्टन स्टैंडर्ड उनके लिए बनाए जाएंगे जहां पर एक स्पेशलाइज्ड मैन पावर होगी। आप किसी को भी उठा के नहीं रख सकते हैं, आपको स्पेशलाइजेशन होनी जरूरी है, एक इंफ्रास्ट्रक्चर होगा और डायग्नोस्ड फैसिलिटीज होंगी।
Now what are the conditions for gamete donation and supply? Screening होगी गैमेट डोनर्स की, मेल फीमेल दोनों की। Collection and storage of semen and provision of oocyte donor can be only be done by registered ART bank. ये मैंने आपको पहले बताया। अब बैंक जो है वो जो सीमन ऑब्टेन करेगा मेल का, वो मेल होना चाहिए 21 से 55 साल की एज के बीच में, 21 टू 55 इयर्स ऑफ एज, इससे नीचे नहीं, इससे ऊपर नहीं। और जो ओसाइट होगा फीमेल से वो आप लेंगे 23 से 35 साल की एज, एज के बीच की, 23 से नीचे नहीं, 35 से ऊपर नहीं। तो 23 and 35 for female and 21 to 55 for males. ये याद रखिएगा, ये आपके Prelims के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। एज में थोड़ा सा ऊपर नीचे करके यूपीएससी आपसे पूछ सकता है, यहाँ पर 18 कर सकता है, या 21 की जगह 23 कर सकता है, 24 कर सकता है, 55 को 50 या 60 कर सकता है। यहाँ 23 को वो 20 करके पूछ सकता है और 35 को 40 करके, या जैसे भी पूछ सकता है। तो मेल होंगे 21 से 55 वाले, फीमेल होंगे 23 से 35 वाली। And oocyte donor should be an ever married women, married होनी चाहिए, एक बच्चा होना चाहिए जो अलाइव होना चाहिए और 3 साल का कम से कम होना चाहिए। अगर एक से अगर अगर if if she doesn't have a child और if if she she is not married then she can't be an oocyte donor. ये याद रखिएगा। The women can donate oocyte only once in her life. आप पूरी जिंदगी में केवल, यानी जिंदगी एज इन की 23 से 35 साल की जो एज है, इस 23 से 35 साल, इस 13 साल के 12 साल के आ, आ, अंतराल में केवल एक ही बार डोनेट कर सकते हैं अपना ओसाइट, उससे ज्यादा नहीं। Not more than 7 oocyte can be retrieve from her, है ना। तो और और 7 ओसाइट ही रिट्रीव किए जा सकते हैं। अगर उसमें हुआ तो ठीक, अदरवाइज आप एक से ज्यादा बार तो डोनेट कर ही नहीं सकते। अगर एक, एक बार में आ, आपका डोनेट किया हुआ ओसाइट काम करता है, दैट इज वेरी हेल्पफुल। तो याद रखिएगा, इस पे काफी सारी आपत्ति भी हुई, क्योंकि इस तरीके से अगर देखा जाएगा तो those women who are not married और who are living in a same sex relationship, they can't become a mother और they can't even ask a friend और जो भी uh, उनकी जान पहचान की होंगी उनसे कि आप उनके लिए इस तरीके से डोनेट करिए। तो इस पर काफी आपत्ति हुई कि सेम सेक्स में जो रह रहे हैं या फिर अगर ऐसे लोग हैं जो करना चाहते हैं तो वो वो इस किस तरीके से डोनेशन के लिए बोलेंगे, डोनर के लिए किस तरीके से बोलेंगे। तो उनकी जवाब देते हुए कहा गया कि इन्हीं सब चीज़ों के लिए एआरटी बैंक बनाया जा रहा है। आप एआरटी बैंक में जाकर रजिस्टर कर सकते हैं और उसके बाद आपको वहां से जो भी प्रक्रिया होगी उसके तहत आप आगे प्रोसीजर होगा। A bank can not supply gamete of a single donor to more than one commissioning couple. याद रखिएगा इस चीज को।
Now conditions for offering ART services, written consent होगा बोथ द पार्टीज, डोनेट करने वाला है ना, और जो जिसको बेबी चाहिए है ना, दोनों ही पार्टीज के बीच में कंसेंट होगा ART services as well as the donor, जिसको सर्विस चाहिए और जो डोनर है दोनों के बीच में। Will be required to provide insurance coverage, जो पार्टी सर्विसेज चाहती है वो इंश्योरेंस कवरेज देगी ओसाइट डोनर को, कहीं कोई लॉस होता है, डैमेज होता है या डोनर की डेथ होती है, उस कंडीशन में आपको एक इंश्योरेंस कवरेज पूरा का पूरा करा के देना होगा। बिल ये भी देखता है कि जेनेटिक डिजीज तो नहीं है एम्ब्रियो ट्रांसलेशन सॉरी एम्ब्रियो इम्प्लांटेशन में, तो ये भी एक चीज देखी जाएगी, कंडीशन है ये भी। नाउ अगर बच्चा पैदा होता है, now right of a child born through ART, वो क्या होंगे, राइट्स क्या होंगे, क्या वो बच्चा किसका बायोलॉजिकल चाइल्ड कहलाएगा? तो जो सर्विसेज ले रहा है, child born through ART will be deemed to be a biological child of the commissioning couple and will be entitled to the rights and privileges available to a natural child of the commissioning couple. Natural child के ही राइट्स उसको मिलेंगे, प्रिविलेजेस मिलेंगी, और वो उसी का बायोलॉजिकल चाइल्ड कहलाएगा जिसने सर्विसेज ली हैं। डोनर का पेरेंटल राइट नहीं होगा किसी भी सूरत में उस बच्चे के ऊपर। Now let's see the national and states board, state board जिसकी बात हुई थी। याद रखिएगा ये जो बिल है इसको देखा जा रहा है सप्लीमेंट्री बिल, जो सरोगेसी बिल आया था थोड़े दिनों पहले इंडिया में, उसके सप्लीमेंट्री बिल के तौर पर इस बिल को देखा जा रहा है। तो ART bill will be supplementary to the surrogacy bill, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है। Now the bill provide the national and state board for surrogacy constituted will be the regulation for ART services. अब ये जो नेशनल बोर्ड बनेगा, national and state board for surrogacy बनेगा, इसकी पावर्स क्या क्या होंगी? सबसे पहले तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट को एआरटी रिलेटेड पॉलिसी पर एडवाइस करेगा कि आप ऐसे ऐसे ये पॉलिसी बनाइए, रिव्यू करेगा इंप्लीमेंटेशन ऑफ द बिल को, मॉनिटर करेगा, कुछ कोड ऑफ कंडक्ट बनाएगा, स्टैंडर्ड्स बनाएगा एआरटी क्लिनिक और बैंक्स के लिए जिसके तहत वो काम करेंगे, बहुत सारी वेरियस बॉडीज को देखेगा, कॉन्स्टिट्यूट करेगा जो कि बिल के तहत होंगी। साथ ही स्टेट बोर्ड जो होंगे वो कोऑर्डिनेट करेंगे, पॉलिसीज को इन्फोर्स करने के लिए गाइडलाइन बनाएंगे एआरटीज के लिए, और रिकमेंडेशन पॉलिसीज और regulation of the national board इस पे काम करेंगे, इनकी पॉलिसीज को देखेंगे और उनके साथ कोऑर्डिनेट करके इन्फोर्स करेंगे उसको, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इस बिल के तहत थी, ये मैंने आपको बता दिया था, ये मैंने आपको दिखा दिया था एआरटी कैसे क्या क्या होता है, एआरटी कैसे काम करता है, और आउटसाइड द ह्यूमन बॉडी की जो पूरी डेफिनेशन है वो भी। तो ये है पूरा एआरटी बिल का मामला। इसकी जो आलोचना हो रही है वो इसी पे हो रही है कि एआरटी बिल के तहत बहुत सारे ऐसे कपल्स होंगे जो कि नहीं ले पाएंगे इसकी सर्विसेज, बिकॉज आपने जो सिंगल मदर वाला जो एक ऑप्शन रखा है, एक तो वो सही नहीं है, दूसरा ऑप्शन ये सही नहीं है कि इसमें आपने विदेशियों को अलाउ किया है और सभी भारतीयों को अलाउ, सभी भारतीय एज इन की वो तमाम लोग जो एल जी बी टी क्यू समुदाय से आते हैं उनको यहाँ पर अलाउड नहीं है। तो ये ये बहुत बड़ा इसमें आ, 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 सिस्टम मतलब एक प्रक्रिया के तहत ये एक लूप होल बताया जा रहा है, लेकिन इस पर सरकार ने अपने अपने तरीके से ढंग से जवाब दिया है कि पेरेंटल राइट के लिए आपको मैरिड होना ज़रूरी है ही। तो सिंगल मदर या सिंगल फादर अगर आप बनना चाहते हैं तो वो आपको यहाँ पर ऑप्शन नहीं मिलता एआरटी बिल के तहत। तो ये कॉन्टेक्स्ट था, ये डेफिनेशन थी, ये कंडीशंस थी, ये राइट ऑफ द चाइल्ड थे, ये नेशनल स्टेट बोर्ड था, ऑफेंसेस और penalties, yes sorry sorry offences and penalties रह गए। अगर आप एबन, हाँ आई वाज आल्सो थिंकिंग ये कुछ रह गया है, correct, offences and penalties, yes. अगर आप नहीं मानते हैं, है ना, और उसके बाद एक्सप्लॉइट uh, करते हैं बच्चे को, जो डोनर है थ्रू एआरटी, है ना, एक्सप्लॉइट करते हैं, तो ऑफेंस माना जाएगा, पेनल्टी लगेगी। सेलिंग, परचेजिंग, ट्रेडिंग और इंपोर्टिंग ह्यूमन एम्ब्रियोज और gametes will be penalized. Using intermediates to obtain donors will be penalized. Exploiting commissioning couple, women or a gamete, uh, a gamete donor in any form will be penalized. Transferring the human embryo into male or an animal, ये तो क्राइम है, मतलब हीनियस क्राइम कहा जाएगा इसको, तो तो ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज लगेंगी लगेंगी ना। पेनल्टीज और ऑफेंसेस होंगे क्या? पांच लाख से दस लाख रुपए का पहला पहली बार अगर आप कानून का उल्लंघन करते हैं तो पहली बार में पांच से दस लाख होगा। दूसरी बार या बार बार करते हैं, सबसिक्वेंट कॉन्ट्रावेंशंस होता है, ऑफेंसेस होते हैं, तो पनिशेबल तो होगा ही होगा, साथ में इम्प्रिजनमेंट यानी जेल भी होगी आठ से बारह साल की, और दस से बीस लाख का फाइन भी लगेगा। कोई क्लिनिक या बैंक एडवर्टाइज करता है इस चीज को या ऑफरिंग करता है सेक्स सेलेक्टिव एआरटी के लिए कि हम यही आपको आपको जो सेक्स चाहिए मेल या फीमेल हम वही आपको देंगे, है ना, तो ये ये अगर आप करते हैं तो that will be punishable with imprisonment of five to ten years and a fine between ten lakhs to twenty five lakhs और बोथ। ना now one one more thing that that should be remembered, that no court will take cognizance of offences under the bill except on complaint made by a national or state board. यानी कंप्लेंट जब तक नेशनल और स्टेट बोर्ड करेगा तब कोर्ट उस पर फैसला कर पाएगा, और या फिर कोई और ऑफिसर जो कि बोर्ड द्वारा ऑथराइज्ड होगा उसकी कंप्लेंट पर आप जा सकते हैं। तो ये थी तमाम पेनल्टीज। तो पेनल्टीज भी इसमें भारी रखी गई हैं, अच्छी खासी पेनल्टीज और इसको ऑफेंसेस के दायरे में लाया गया है और तमाम चीज़ें तो इसमें हैं ही। तो ये था आज का explainer assisted reproductive technology regulation bill पर, जिसको हिंदी में कहते हैं सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी विनियमन विधेयक 2020। की फीचर्स याद रखिएगा, एज वगैरह याद रखिएगा, एआरटी रेगुलेशन कितना जरूरी है याद रखिएगा। तो ये तमाम चीज़ें थी। इस तरह के और भी प्रोग्राम्स अगर आपको देखने हो, सुनने हो, तो आप डेफिनेटली ये चैनल सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया, ख्याल रखिए।